25 दिन हो गए आपने ठीक कहा कि 25 दिन हो गए और किसान कलकला ती ठंड में सड़कों के उपर है किसान को होना सी जाता खेत में लेकिन किसान पड़ा है सलक के उपर हल तो सरकार के हत्मे है किसान का कहना है कि जो है ये अध्यदेश वापस हो सरकार का कहना है कि संसोधन हो तो हल तो यह निकले अगा कि बैठके बीच की वारता हो जह साथ दोर चले हैं वारता कि तो इसमें कुछ हल निकला है बारे लोग जो है बारे लोग जो है बारे वह इसमें संसोदन हुए हैं तो हमना ल्ग ये विल जोब आपीश होको आजके क्यारेकरम है करने म्मिक कहारось कि एक बार अपने नाम बोल देना पूरा नाम मांगे राम दो में नाम मांगे राम त्यागी है और मैं जो है चीफ सेकेटरी हूं NCR का भारतिकिसांट भारतिकिसांट अब लाव से जिए आज शेहिजी दिवसमी जो जो जनों की जान गई है तो बताएं कैसे उनका यह हमारे मने में दर्द है आदे जाते हुए उनकी में देथ होई यह है मोदी सरकार को समझेना चाहिए जो धक्कावरा किसानों के साहथ है अब मैंने इंट्रव्य देखा है मोदी का वो कहरा है वे सुनेंगे बास सुनेंगे किसानों के दौलम में हैं मारे आपको उनके साह और गुर्त आज जो हमारे खिसान भाईयों की जान गई है इस पूरे अंदोलम में उनको किस तरह से आप लोग याद करने वाले हैं भाई वो तो कभी जाद ही नहीं बूलेंगे क्योंकि उन्हें हमारा साह दिया शुरू से लगे से साह में जो चले गए उससे बूल कर नहीं सकते एक सा आज दोलम चल रहा है इसके बाद फिर उसके साथ सारा करेंगे वो करेंगे आत्मशार में बोग करते हैं जो करते हैं सब आजिए तक न कुछ करना के लिए करेंगे ना फिर टाइम आने परना अभी तो यही निए फिनिश हो रहा कि क्या लगता है कैसे इसका समाधान निकल ना परकोड़ों चीक है कैसे आज कर रहे हैं के आज भी तौर पर आपको यात कर रहा है हम काले तीन कानून कृषी के खिलाफ इनोंने हमारी बार्सरकार ने हमारे उपर थोपे हैं बीना पूछे बीना बताए और उसके खिलाफ हमारा यह धरना प्रदर्शन जो चल लिए जिसमें हमारे बच्चे भी हमारे बिजुरुग भी शहीद हुए हैं 25-30 आदमी शहीद हो गए हैं उनकी करवानी बेर्थ नहीं जाएगी सरकार यह मत समझे कि वो किसान ऐसी बैठे पड़े हैं हम उनकी शरणाजली उनको दी है अब भी देंगे आज गुरुतेक बहादर जी का दन्म शहीदी दिश्व है उन्होंने भी आज के दिन यहां पर इशादत दी थी आगे हिंदू धर्म के लिए और हम भी यह मतलब हिंद हम साल लग जाए दो साल लग जाए छे मीने लग जाए एक महिना लग जाए हम डटे हुए हैं